दोस्तों स्वागत है आप सभी का। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में जो अपन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वो करेंगे अपन प्रतिरोधक के। तो उससे पहले थोड़ा सा अपन देख लेते हैं कि प्रतिरोधक किसे कहते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हो कि एक है प्रतिरोधक और दूसरा है प्रतिरोध। तो इन दोनों में देखते हैं कि डिफरेंस क्या है। तो जो प्रतिरोधक है ये प्रतिरोधक होता है पदार्थ का भाग, और जो प्रतिरोध है, जो रेजिस्टेंस है, वो यहाँ देख सकते हो आपकी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण वे अपने में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के प्रवाह का विरोध करें, वो क्या कहलाता है? प्रतिरोध कहलाता है। तो सिंपल सी बात यह है कि जो विद्युत धारा के मार्ग में जो बाधा उत्पन्न करता है उसे क्या कहते हैं अपन? प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे, अपन यहां से शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन। पहला जो क्वेश्चन है वो है कि जो रेजिस्टेंस है, जो प्रतिरोध है, उसकी एसआई इकाई क्या होती है। तो प्रतिरोध की जो एसआई इकाई होती है वो ओम होती है। क्या होती है? ओम होती है, या फिर इसको इससे भी प्रदर्शित कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखो अपना अगला है, परिवर्ती प्रतिरोधक क्या कहलाते हैं। तो जो परिवर्ती प्रतिरोधक होते हैं वो अरेखी या अरेखिक प्रतिरोधक कहलाते हैं। ठीक है, या फिर आप इसको बोल सकते हो नॉन लीनियर। ठीक है, चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन अपना, प्रतिरोध का सीजीएस, प्रतिरोध का सीजीएस मात्रक क्या है। ठीक है, तो जो प्रतिरोध का सीजीएस मात्रक होता है वो होता है अब ओम। क्या होता है दोस्तों? अब ओम। अब एक ओम बराबर दस की पावर नौ अब ओम होते हैं। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन अपना, कार्बन का प्रतिरोध, कार्बन का प्रतिरोध का उपयोग किया जाता है। तो जो कार्बन के प्रतिरोध होते हैं उनका उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इलेक्ट्रॉनिक कार्यों में किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है किस प्रकार का प्रतिरोधक वोल्टता पर निर्भर करता है? मतलब ऐसा कौन सा प्रतिरोध है जो वोल्टेज पर निर्भर करता है? तो वो है वेरिस्टर। और जो वेरिस्टर प्रतिरोधक होते हैं वो क्या होते हैं? परिवर्तित प्रतिरोधक होते हैं। ठीक है, देखते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है पीटीसी प्रतिरोधक क्या कहलाते हैं? जो पीटीसी प्रतिरोधक होते हैं वो सेंसिटर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सेंसिटर। अगला क्वेश्चन देखो अपना, यदि तापमान में वृद्धि के साथ प्रतिरोध का मान बढ़ता है तो वह प्रतिरोध है। तो वो जो प्रतिरोध होता है जो तापमान में वृद्धि के साथ प्रतिरोध का मान बढ़ता है वो प्रतिरोध होता है सेंसिटर। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो अपना, जिस प्रतिरोध का व्यास बड़ा होता है, जिस प्रतिरोध का व्यास बड़ा होता है उसकी वाट क्षमता क्या होती है भाई? अधिक होती है। ठीक है, चलते हैं अग, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, प्रतिरोधकता जो रजिस्टिविटी होती है उसकी इकाई क्या होती है? ठीक है, तो जो प्रतिरोधकता की इकाई होती है वो ओम मीटर होती है। क्या होती है? ओम मीटर होती है। चलें आगे, अगला क्वेश्चन देखो, किस पदार्थ में ऋणात्मक ताप गुणांक का गुण होता है? तो जिसमें ऋणात्मक ताप गुणांक का जो गुण होता है वो माइका होता है। ठीक है, माइका या फिर अभ्रक, दोनों का मतलब एक ही है। अगला क्वेश्चन देखो अपना, ग्रेफाइट से निर्मित प्रतिरोधक क्या कहलाते हैं? ग्रेफाइट से निर्मित प्रतिरोधक क्या कहलाते हैं? तो वह कहलाते हैं अपने कार्बन प्रतिरोधक। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो अपना, अगला क्वेश्चन है चांदी रंग की सहनशीलता मतलब टॉलरेंस क्या होती है? तो प्लस माइनस दस परसेंट होती है। अगला क्वेश्चन देखो अपना, प्रतिरोध का तापमान, प्रतिरोध का तापमान गुणांक प्रतिरोध में होने वाला परिवर्तन होता है, तो प्रति डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो, प्रतिरोध के मुद्रित और प्रभावी मूल्य के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं अपन सहनशीलता कहते हैं। और सहनशीलता को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई? टॉलरेंस बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो अगला करते हैं इसके अगले नेक्स्ट क्लास में। और आज के लिए इतना ही दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।